रुख करते हैं Chhattisgarh का, जहां कृषि कानूनों की मुखालफत कर रहे किसानों के समर्थन में उतरी कांग्रेस ने Chhattisgarh में रैली निकालकर प्रदर्शन किया। Chhattisgarh कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम की अगुवाई में ये प्रदर्शन किया गया। मोहन मरकाम का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो चार सदस्यीय कमेटी बनाई है उसके सभी सदस्य कृषि कानूनों के हितैषी हैं, जो कृषि कानूनों को लेकर सही फैसला नहीं कर सकते। राज्यपाल को ज्ञापन सौंपकर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने तीनों कृषि कानून रद्द करने की मांग की।
केंद्र में बैठी भारतीय जनता पार्टी की माननीय मोदी जी की सरकार तीन काले कानून बनाई है, उसी के विरोध में आज महामहिम राज्यपाल महोदय को महामहिम राष्ट्रपति के नाम हमने ज्ञापन सौंपा है और केंद्र सरकार से निवेदन किया गया है कि ये तीन काले कानून वापस लें। जिनके लिए कानून बना है देश के साठ करोड़ अन्नदाता किसानों के लिए, उनसे बिना चर्चा किए, ना सांसदों से, ना राज्यसभा में, ना लोकसभा में, ना एक्सपर्ट कमेटी में, ना कोई चर्चा करके कानून लाया। आज देश का किसान लगातार पचास दिनों से अधिक धरना प्रदर्शन में बैठा है और साठ से अधिक किसान शहीद हुए हैं। कहीं ना कहीं आज देश का किसान।
कांग्रेस कृषि कानूनों के विरोध में प्रदर्शन कर रही है। दिल्ली में राहुल गांधी और प्रियंका गांधी वाड्रा ने प्रदर्शन किया, तो Chhattisgarh में मोहन मरकाम जो प्रदेश अध्यक्ष हैं कांग्रेस के, उनकी अगुवाई में कांग्रेस कार्यकर्ता सड़क पर उतरे और राजभवन तक उन्होंने मार्च निकाला। तीनों ही कृषि कानूनों को रद्द करने की ये लोग मांग कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जो चार सदस्यीय कमेटी बनाई है उस पर भी कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने संदेह जताया है। इनका कहना है कि जो कमेटी में सदस्य बनाए गए हैं वो कृषि कानूनों के हितैषी हैं। तो किसानों, संगठन और सरकार में कृषि कानूनों को लेकर गतिरोध लगातार बरकरार है। और इस खबर पर हम सीधे चलते हैं, हमारी संवाददाता निधि प्रसाद हमारे साथ लाइव जुड़ी हुई हैं। निधि, लगातार कृषि कानूनों का विरोध किया जा रहा है, शुरू से ही कांग्रेस इसका समर्थन कर रही है और आज दिल्ली में भी प्रदर्शन हुआ और Chhattisgarh में भी मोहन मरकाम की अगुवाई में कांग्रेस कार्यकर्ता सड़क पर उतरे, ट्रैक्टर रैली निकाली, हाथों में झंडे लेकर इन लोगों ने आवाज बुलंद की अपनी मांगों के समर्थन में। और अब जो घूम फिर कर बात आ गई है, पहले कृषि कानूनों को रद्द करने की बात थी, एम एस पी को लेकर मुद्दा गरमाया हुआ था, कृषि कानूनों में संशोधन की बात स्वीकार जब केंद्र सरकार ने की, लेकिन उस पर भी राजी नहीं है, तीनों कृषि कानून रद्द होना चाहिए। अब सुप्रीम कोर्ट ने जब कमेटी बना दी है तो कमेटी पर भी संदेह जताया जा रहा है। आखिर विरोध है किस बात का, ये कांग्रेस ही ज्यादा समझ सकते हैं और आज उन्होंने राज्यपाल को ज्ञापन भी सौंपा है। क्या कहेंगे?
जी बिल्कुल, निश्चित अगर बात की जाए तो केंद्रीय कृषि कानून का विरोध लगातार पूरे देश में हो रहा था और जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आया कि अभी फिलहाल इस केंद्रीय कृषि कानून को लागू नहीं किया जाएगा, उस पर रोक लगा दी गई। लेकिन इसके अलावा चार सदस्यीय कमेटी का गठन किया गया जिसमें चार सदस्य गठित किए हैं। लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस का ये कहना है कि जिन चार सदस्यों को इस कमेटी में गठित किया गया है वो केंद्रीय कृषि कानून के ही हितैषी हैं और उस कानून का ही हमेशा समर्थन करेंगे। तो इस पर जो सही डिसीजन लेना है वो ये तीनों चारों कमेटी के जो सदस्य हैं, इस कमेटी के जो चारों सदस्य हैं वो नहीं कर पाएंगे। और इसे लेकर लगातार जो कांग्रेस की प्रक्रिया है या फिर किसानों की जो प्रक्रिया है या जो आंदोलन है वो अभी भी जारी है, क्योंकि सीधे तौर पर किसानों का यही कहना है कि केंद्र जब तक ये तीनों काले कानून वापस नहीं ले लेती तब तक इनका प्रदर्शन यूं ही चलता रहेगा। दिल्ली में लगातार अभी भी किसान जो है वो डटे हुए हैं आंदोलन करने के लिए, प्रदर्शन करने के लिए, और इसका एक नमूना Chhattisgarh में भी देखने को मिला। हालांकि आज पूरे देश में कांग्रेसियों द्वारा इस कृषि कानून का विरोध किया जा रहा है और एक बार फिर ये मांग की जा रही है कि कमेटी सही लोगों के दिशा निर्देश में एक बार फिर इसे जो कृषि से संबंधित लोग हैं जिन्हें ज्यादा तौर पर जानकारी है उन सारे लोगों को एक साथ बैठक लेकर इस पर डिसीजन लिया जाए और सही डिसीजन लिया जाए। तो उसे लेकर अगर हम आज की बात करें तो Chhattisgarh में भी पूरे कांग्रेस के दिग्गज लोगों के साथ पी सी सी चीफ मोहन मरकाम की अध्यक्षता में आज राजीव भवन में एक महासभा की गई, जहां पर पुरजोर इस केंद्रीय कृषि कानून का विरोध किया गया। और वहां से ये जो कांग्रेसियों की रैली है, पी सी सी चीफ मोहन मरकाम ने, जैसा कि आपने वीडियो में देखा है कि लगातार ट्रैक्टर जो है खुद चलाते हुए राजीव भवन पहुंचे हैं और वहां सभी कांग्रेसियों द्वारा राजीव भवन का घेराव किया गया। कुछ ही समय पश्चात जिस तरह से वे राज्यपाल से मिलने के लिए गए, उन्हें राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा और बाहर निकलकर जानकारी दी कि हमने फिलहाल राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंप दिया है और राज्यपाल से मांग की है कि केंद्र सरकार को ये बात कही जाए कि इस मामले में सही डिसीजन लिया जाए और लगातार किसानों के हित में ही फैसला किया जाए, क्योंकि केवल कांग्रेसी ही सड़कों पर नहीं है, अब इस केंद्रीय कृषि कानून को लेकर किसान भी सड़कों पर हैं। इसके साथ ही जिस तरह से उन्होंने जानकारी दी कि इन सारे केंद्रीय कृषि कानून को लेकर मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की सरकार ने विशेष सत्र बुलाया और इस विशेष सत्र में इस कृषि कानून में मंडी एक्ट में संशोधन किया, लेकिन राज्यपाल से अब तक इसकी अनुमति नहीं मिली है, हस्ताक्षर नहीं हुआ है। इसे लेकर भी तमाम तरह की बातें सामने आ रही थी। इस पर भी पी सी सी मोहन मरकाम ने जानकारी दी कि राज्यपाल से इस संदर्भ में भी चर्चा हुई है और हमें ये विश्वास है कि जल्द ही राज्यपाल उस पर भी हस्ताक्षर कर देगी ताकि ये जो कानून है वो छत्तीसगढ़ में लागू ना हो पाए। लेकिन हमारा पूरा प्रयास है कि केंद्र सरकार ये तीनों कानून जो है उसे वापस ले और किसानों की जो मांग है उसे लगातार सुने।
चलिए जी जी
तो ये सारा जो आज का प्रदर्शन इस कानून के खिलाफ था।
एक एक बिल्कुल जी
जी।
जी बिल्कुल लगातार, और इसी एक ही बात है, कृषि कानून रद्द करने से कम पर किसी भी मांग बात को मानने को तैयार हैं न किसान और किसानों के साथ कांग्रेस भी। तो एक दूसरे के ही सुर से सुर मिलाकर बात की जा रही है। आगे ये गतिरोध कब तक बना रहता देखने वाली बात होगी। बहुत शुक्रिया निधि तमाम जानकारी के लिए। तो मोहन मरकाम की अगुवाई में आज कांग्रेस ने रैली निकाली छत्तीसगढ़ में। तमाम कार्यकर्ता जुटे। मोहन मरकाम खुद ट्रैक्टर पर सवार होकर रैली में शामिल हुए। कृषि कानूनों का विरोध कर रहे हैं कांग्रेसी कार्यकर्ता और साफ कहना है कि जब तक कृषि कानून रद्द नहीं किए जाते तीनों, तब तक उनका आंदोलन जारी रहेगा। किसानों के साथ कांग्रेस इस आंदोलन में शुरुआत से ही खड़ी है और सुप्रीम कोर्ट ने जो कमेटी बनाई है चार सदस्यीय, इस मामले में विचार करके रिपोर्ट देने के लिए सुप्रीम कोर्ट को, उस कमेटी के सदस्यों का भी अब ये कांग्रेसी कार्यकर्ता और किसान लगातार विरोध कर रहे हैं। खास खबर में फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, बने रहिए आप हमारे साथ। NewsWorld पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
कार्यक्रम के प्रायोजक थे।
रूप मंत्र आयुर्वेद।